दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले Rosave 20 tablet के बारे में। Rosave 20 tablet Alembic pharmaceutical limited द्वारा बनाया जाता है। इसमें Rosuvastatin 20 mg कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस लगभग पाँच सौ अट्ठानवे रुपये है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसके यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं Rosave tablet के यूजेस के बारे में। Rosave 20 tablet का इस्तेमाल कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाना and heart attack and stroke के इलाज में किया जाता है। सबसे पहले जानते हैं ट्रीटमेंट ऑफ हाई कोलेस्ट्रॉल के बारे में। Rosave 20 tablet स्टेनिन नामक दवा के समूह से संबंधित है। यह आपके रक्त में बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटा घटाकर आपके रक्त में गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ाकर काम करता है। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम करने से हृदय रोगों की संभावना कम हो जाती है और आपको लंबे समय तक स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलती है। अब जानते हैं हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक से बचाव के बारे में। कोलेस्ट्रॉल के हाई लेवल आपके ब्लड वेजल को पतला बना सकते हैं और आपको स्ट्रोक या दिल की बीमारी होने के जोखिम में डाल सकते हैं। इस घटना की मात्रा को कम करने की संभावना कम हो जाती है और आपको लंबे समय तक स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलती है। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हो तब भी इस दवा का सेवन जारी रखिए। अब जानते हैं Rosave tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते या लक्षण बिगड़ने लगते तो अपने डॉक्टर से सलाह ली। Rosave के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे मांसपेशियों में दर्द, कमजोरी, सिर दर्द, पेट में दर्द जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं Rosave tablet का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इस दवा की डोज और डोज की टाइमिंग के लिए अपने डॉक्टर से सलाह ले। इसे साबुत निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Rosave tablet 20 tablet को आप खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे एक फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। अब जानते हैं Rosave tablet किस प्रकार काम करता है। Rosave 20 tablet एक लिपिड लोअरिंग दवा है जिसे स्टेनिन भी कहा जाता है। यह दवा शरीर द्वारा कोलेस्ट्रॉल को बनाने के लिए आवश्यक एंजाइम को ब्लॉक करके काम करती है, जिससे बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम हो जाके आपके रक्त में गुड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा में बढ़ोतरी होती है। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। सामान्य तौर पर Rosave 20 tablet एक सुरक्षित होता है। इससे दस्त, गैस या पेट खराब हो सकता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो इसे भोजन के साथ ले। अगर आपको थकान, मांसपेशियों में कमजोरी या दर्द का अनुभव होता है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। इलाज शुरू करने से पहले और बाद में नियमित रूप से आपके डॉक्टर आपकी लीवर फंक्शन चेक कर सकते हैं। अगर पेट में दर्द, असामान्य रूप से गहरे रंग का पेशाब या त्वचा या आंखों में पीलापन जैसी लीवर की समस्या के संकेत दिखाई दे तो अपने डॉक्टर को बताएं। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।